हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart CG update YouTube channel पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं cgtet का सिलेबस। ठीक है, हम लोग लेटेस्ट सिलेबस देखेंगे कि क्या-क्या चीज़ें जो है पूछी जाएंगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए उसका सिलेबस। तो इसके सिलेबस में हम लोग देखेंगे क्या पूछा जाता है और कितने नंबर का पूछा जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को cgtet और शिक्षक भर्ती से रिलेटेड सारे लेटेस्ट अपडेट बिल्कुल लेटेस्ट टाइम पर मिलते रहेंगे। इसके साथ ही बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं आगे कोई वीडियो अपलोड करूं तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन चला जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, यहाँ पर जो है अलग-अलग विषय यहाँ पर पूछे जाते हैं। कुल मिलाकर के 150 अंकों का 150 प्रश्न यहाँ पर cg vyapam के द्वारा पूछा जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला यहाँ पर विषय है वो है बाल विकास और शिक्षा शास्त्र। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग प्रथम पेपर के बारे में डिस्कस करेंगे, कक्षा 1 से 5 के बारे में। इससे आगे मैं एक और वीडियो बना दूंगा सेकंड पेपर के बारे में। ठीक है, सेपरेट, अ, जो है डिस्कस करने से ज़्यादा सही रहेगा। तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं सेकंड पेपर का भी वीडियो यहाँ पर बना दूंगा। तो सबसे पहला जो विषय है वो है बाल विकास और शिक्षा शास्त्र। ठीक है, इसमें भी 150 नंबर के 150 प्रश्न पूछे जाते हैं। इस सिलेबस का पीडीएफ भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। पीडीएफ कैसे अवेलेबल होगा वो अभी मैं थोड़ी देर में आगे आपको बता दूंगा। तो सबसे पहला विषय है यहाँ पर बाल विकास और शिक्षा शास्त्र। दोस्तों ये जो प्रश्न है वो 30 नंबर के 30 प्रश्न पूछे जाते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, आपके बीएड या डीएलएड जो भी आप लोगों ने पढ़ा होगा उससे ही रिलेट करता है। ठीक है, तो इसमें बाल विकास से संबंधित सारे प्रश्न होते हैं, जैसे कि बाल विकास का परिचय रहेगा आप लोगों का, और इस परिचय में अलग-अलग तरह के भी प्रश्न पूछे जाएंगे, जैसे विकास की अवस्थाएं हैं, गर्भावस्था, शैशवावस्था, प्रारंभिक अवस्था, इस तरह से। ठीक है, इसके अलावा बाल विकास की सामाजिक पृष्ठभूमि, बच्चों के अध्ययन के तरीके, और इसके अलावा जो शारीरिक संरचना बच्चों का होता है उससे रिलेटेड प्रश्न, बच्चों की बातें करने की प्रकृति कैसे होती है, उनका पोषण कैसे होता है, ये सभी प्रश्न होते हैं। सेकेंड नंबर में आ जाता है विकास के पहलू। तो ये जो परिचय है वो 7 नंबर का 7 प्रश्न होगा। विकास के पहलू ये भी 7 नंबर के प्रश्न होंगे। अब विकास के पहलू के अंतर्गत क्या क्या आएंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर। यहाँ जो है शारीरिक गत्यात्मक विकास, ठीक है, इसके अलावा संवेगात्मक और नैतिक विकास, इससे रिलेटेड प्रश्न यहाँ पर पूछे जाते हैं। इसके बाद दोस्तों एक तीसरा पोर्शन यहाँ पर आ जाता है, इकाई 3, सीखना एवं संज्ञान का विकास। ठीक है, ये आपसे 9 नंबर के पूछे जाएंगे। तो इस तरह से इसका सिलेबस रहता है। इसना, इसमें जो है सीखना एवं संज्ञानात्मक विकास में इसमें भी अलग-अलग तरह के चैप्टर होते हैं जिनको आपको पढ़ना होगा, जैसे कि बच्चों की सोच पर जीन पियाजे का विचार, तो इसमें अलग-अलग विचारकों के विचार इसमें आपके शामिल रहेंगे। ठीक है, इसके पियाजे के जो है, जो अवधारणाएं हैं उनकी, उसके बारे में आप लोगों को पढ़ना होगा। और इस तरह से अलग-अलग जो है बाल मनोवैज्ञानिक है उनकी अवधारणाएं आपको पढ़ना होगा।
ठीक है, तो इस तरह से है। और इकाई चार में यहाँ पर आप देख सकते हैं विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, इस चैप्टर से जो है सात अंक के आपका पूछा जाएगा। ज्ञान और शिक्षा क्रम इसी के अंतर्गत आएगा, इकाई चार के अंतर्गत, जिसमें सात नंबर के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, जिसमें शिक्षा का अधिनियम 2009 इत्यादि इसमें शामिल रहेगा। आगे बढ़ जाते हैं। आगे बढ़ने पर आप देखेंगे कि यहाँ पर जो नेक्स्ट विषय है वो है भाषा हिंदी। ठीक है, हिंदी भाषा, हिंदी भाषा ये भी तीस नंबर के तीस प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, जिसमें इसके हिंदी भाषा के जो व्याकरण के जो बेसिक टॉपिक होते हैं वो आपसे पूछे जाएंगे। वर्ण विचार है, शब्द विचार है, शब्द संरचना, पद, पदभेद, इसके अलावा वाक्य परिचय, रचना, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, अपठित गद्यांश जो होते हैं वो। अब दोस्तों इसमें एक चीज़ और मैं बता दूं कि किसी भी चैप्टर में पंद्रह नंबर उसके कॉन्सेप्चुअल पूछे जाते हैं और पंद्रह नंबर सैद्धांतिक उसका जो है पूछा जाएगा आप आपसे। ठीक है, उसकी पेडागॉजी जिसको कहते हैं, पेडागॉजी आपसे पूछी जाएगी। मान लीजिए हिंदी तीस नंबर का पूछा जा रहा है तो पंद्रह नंबर का ग्रामर आपसे पूछा जाएगा, प्लस पंद्रह नंबर का पेडागॉजी आपसे पूछा जाएगा, जो आप लोगों ने बीएड वगैरह में पढ़ा होगा कि हिंदी आखिर बच्चों को किस तरह से पढ़ाई जाए। ठीक उसी तरह से ठीक उसी तरह से आप देखेंगे तो सीडीपी जो है, जो पहला सब्जेक्ट हम लोगों ने देखा, पंद्रह नंबर आपका कॉन्सेप्चुअल रहेगा और बाकी के पंद्रह नंबर उसका पेडागॉजी पूछा जाएगा आपसे। इसी तरह इंग्लिश विषय में भी रहेगा, पर्यावरण में भी रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पर हिंदी विषय का आप देख सकते हैं बच्चों को भाषाई विकास विका, भाषाई विकास की प्रक्रिया किस तरह से होती है। इसके अलावा बच्चों में भाषाई क्षमता और उनका विकास और मूल्यांकन। ठीक है, मूल्यांकन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके cgtet और शिक्षक भर्ती में भी। ठीक है, तो मूल्यांकन काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसमें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह से इसका सिलेबस है। आगे बढ़ जाते हैं और आ जाते हैं अंग्रेजी भाषा में। यह भी तीस नंबर के तीस प्रश्न होंगे, जिसमें पंद्रह नंबर आप देख सकते हैं कॉम्प्रिहेंशन है यहाँ पर, और पेडागॉजी ऑफ लैंग्वेज यहाँ पर पंद्रह नंबर है। तो दोनों मिलाकर के यहाँ पर तीस नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं। ये इंग्लिश ग्रामर से आपका रहेगा और बाकी जो यहाँ पर पेडागॉजी ऑफ लैंग्वेज डेवलपमेंट है, जो हिंदी में आपका हिंदी भाषा में रहेगा, वैसे ही अंग्रेजी विषय में अंग्रेजी भाषा में वही सेम चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेगी। आगे बढ़ जाते हैं और हम देखते हैं, आ जाता है मैथमेटिक्स। चौथा सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, ये भी तीस नंबर के तीस प्रश्न। अब मैथमेटिक्स में भी सेम चीज़ रहती है, पंद्रह नंबर के आपके क्वेश्चन जो है रहेंगे सॉल्यूशन वाले, और पंद्रह नंबर आपकी मैथमेटिक्स की पेडागॉजी रहेगी। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं गणित की प्रकृति है, जो मूलभूत प्रश्न पूछे जाते हैं वही आपसे पूछे जाएंगे। गणित सीखना एवं आकलन है आपका। ठीक है, इसके अलावा आगे बढ़ेंगे तो आपका दशमलव प्रणाली, संख्याएं, साधारण भिन्न, संख्यात्मक व्यंजनों का समीकरण, महत्तम लघुत्तम समापवर्तक, इस तरह के प्रश्न प्रतिशत से हो गए, औसत से हो गए, इस तरह के जो है बेसिक प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। साधारण ब्याज है, लाभ हानि है, अनुपात, चा, चाल समय, दूरी, क्षेत्रफल, आयतन, समय, ये सभी प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और इसके पेडागॉजी के प्रश्न मैं ऊपर बता चुका हूँ। ठीक है, इसके बाद आ जाते हैं इन्वायरमेंट यानी पर्यावरण। ये पांचवा विषय हो जाता है आपका, तीस नंबर के तीस प्रश्न, इसमें भी पंद्रह नंबर पेडागॉजी के होते हैं। स्वयं के पर्यावरण को समझना, पर्यावरण के बारे में बच्चों की समझ, तो ये ये जो है पेडागॉजी हो जाती है आपकी। ठीक है, इसके बाद पर्यावरण अध्ययन के बारे में क्यों पढ़ाएं, पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण शास्त्र, ये आपका पेडागॉजी है। पर्यावरण अध्ययन का शिक्षा शास्त्र ये जो है पेडागॉजिकल है। ठीक है, इसके अलावा पर्यावरण अध्ययन व कक्षा का कक्ष की गतिविधियां, ये सभी इन्वायरमेंट में यहाँ पर पूछे जाते हैं। इसके अलावा है जो है टॉपिक आपका है परिवार, अपने शरीर की देखभाल, पारिस्थितिक तंत्र, और इसके भीतर बहुत सारे सब टॉपिक्स दिए हुए हैं। उन सभी सब टॉपिक्स को आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। एक एक टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़िएगा। ये पीडीएफ आपको बिल्कुल अवेलेबल हो जाएगा और ये हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको अवेलेबल होगा। ठीक है, पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल होगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर वहां पर से आप ज्वाइन नहीं हो पाते हैं तो टेलीग्राम में जाकर के आप सर्च करेंगे smart cg update, ये सर्च करने पर हमारे चैनल का लोगो दिखाई देगा। चैनल को फ़ौरन ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर मैं सारे इंपॉर्टेंट अपडेट जो है, सारे इंपॉर्टेंट पीडीएफ वहीं पर अपलोड कर दिया करता हूँ। तो आई होप आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया फर्स्ट पेपर, पेपर वन, और इसके आगे के वीडियो में आप लोगों को पेपर टू का जो है कंप्लीट सिलेबस जो है डिस्कस करेंगे उसमें। तो बने रहिएगा वीडियो पर, चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिएगा। ये वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर अपने सभी दोस्तों तक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।